नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से जुड़ी हुई किसानों के लिए सरकार की तरफ से एक बुरी खबर निकल कर आ रही है। यदि दोस्तों आप भी एक किसान हैं और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत भारत के किसी भी राज्य में रहकर हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका आप लाभ ले रहे हैं, आपके बैंक खाते में भी केंद्र सरकार द्वारा दो दो हज़ार रुपये किस्त ट्रांसफ़र की जाती है। आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सरकार ने बड़े निर्देश जारी कर दिए गए हैं। उसमें बताया गया है कि बारहवीं किस्त के जो दो हज़ार रुपये हैं वह किसानों के खाते में ट्रांसफ़र इस बार नहीं किए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, क्या कारण है, इसमें कारण भी आपको बताया गया है कि किन कारणों की वजह से किसानों को इस बार बारहवीं किस्त का जो लाभ है वह नहीं दिया जाएगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई pm kisan sammannidhi स्कीम किसान परिवारों के लिए है। परिवार का आज से पति पत्नी और दो नाबालिग बच्चे हैं। इस योजना के अनुसार नियमों के मुताबिक pm kisan yojana का पैसा किसान परिवार को मिलता है, यानी परिवार के किसी एक सदस्य के खाते में छः हज़ार रुपये सालाना दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्तों में डायरेक्ट बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। देश के करोड़ों किसानों के खाते में इस योजना का पैसा इस बार ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा। इस किस्त को एक अगस्त से लेकर तीस सितंबर के बीच में सरकार ट्रांसफ़र करती है, किया जाना है। इस बार बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र नहीं किए जाएंगे, केवल इन किसानों के बैंक खाते में। केंद्र सरकार की तरफ से ई के वाई सी जरूरी कर दिया गया है। यदि कोई किसान इस योजना के अंतर्गत लाभ लेना चाहता है भविष्य में या अभी भी अपनी बारहवीं किस्त का लाभ लेना चाहता है, दो हज़ार रुपये अपने बैंक खाते में लेना चाहता है, तो उन्हें ई के वाई सी हर हालत में एक सौ एक प्रतिशत करानी ही होगी, तभी उन्हें लाभ दिया जाएगा। जिन भी लोगों ने इकतीस अगस्त तक ई के वाई सी नहीं कराई, उनके खाते में बारहवीं किस्त का जो पैसा है वह ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा। योजना के अनुसार अब चार महीने के बाद दो हज़ार रुपये किस्त सरकार द्वारा उन किसानों के ही खाते में ट्रांसफ़र की जानी होगी जिन्होंने ई के वाई सी कराया होगा। ई के वाई सी कराने की समय सीमा को बढ़ाए जाने के बारे में फ़िलहाल कोई भी नया अपडेट जारी नहीं किया गया है।
इसके अलावा अन्य किसान जो खेती तो करता है लेकिन वह खेत उसके नाम पर न होकर किसी और के नाम पर होगा, तब भी उसको इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। अगर कोई किसान किसी दूसरी किसान ज़मीन लेकर किराए पर खेती करता है तो उसे भी इस योजना का लाभ नहीं दिया जा सकेगा। इसके अलावा जैसे कि डॉक्टर हो जाते हैं, इंजीनियर हो जाते हैं, सीए, वकील, प्रोफेशनल को भी योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। भले ही वो खेती भी करते हो या उनके नाम पर ज़मीन हो, फिर भी उन्हें यह लाभ नहीं दिया जा सकेगा। दोस्तों, राज्य केंद्र सरकार के साथ साथ पीएसयू और सरकारी स्वायत्त निकायों के सेवारत या सेवानिवृत्त अधिकारी और कर्मचारी होने पर भी योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा, वे आवेदन नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, हमने आपको बता दिया है कि कौन-कौन से वे किसान हैं जो इस योजना के अंतर्गत आवेदन नहीं कर पाएंगे और जो इस योजना का लाभ है 12वीं किस्त का, यदि किसी ने आवेदन कर किया है तो उन्हें लाभ नहीं दिया जाएगा, अपात्र घोषित उन्हें कर दिया जाएगा। और जैसे कि हमने आपको बताया, जो 12वीं किस्त है वह 1 अगस्त से लगाकर 30 सितंबर के बीच में सरकार कभी भी ट्रांसफ़र कर सकती है। केवल और केवल उन्हीं किसानों को लाभ दिया जाएगा जो योजना के पात्र होंगे और जिन्होंने ई के वाई सी का कार्य पूरा कर लिया होगा, जिनके बैंक यानी कि आवेदन फार्म में कोई भी गलतियां नहीं है, उनके बैंक डिटेल भी सभी जानकारी सही है, उनको 12वीं किस्त का लाभ दिया जाएगा और भविष्य में भी इन्हीं किसानों को लाभ मिलता रहेगा। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवाल का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।